हेलो एवरीवन, आपने Arbi ki sabji तो कई बार खाई होगी और बनाई भी होगी, लेकिन एक बार मेरे तरीके से बना के देखिए, मुझे पक्के से विश्वास है आप डिसअपॉइंट तो नहीं होंगे। पहले मैं अरबी ले ली, उसको अच्छे से मैंने वॉश करके धोकर ऐसे मैंने लंबा लंबा काट दिया है और मैंने कई पानी से धोया है और उसको नमक वाले पानी से भी धोया है। फिर मैंने बेसन है, लाल मिर्च है, हल्दी है और काला ब्लैक पेपर जिसे कहते हैं, कोरिएंडर है, ये सब डाल कर मैंने इसको अच्छे से लपेट दिया है। इससे क्या है अरबी में जो है इसका जो है कोट हो गया है। अब इसको मैं तेल कढ़ाई में डाल कर धीरे धीरे इसको मैं फ्राई करूँगी। अलग अलग फ्राई करेंगे, नहीं तो ना अरबी आपस में चिपक जाएगी और कुरकुरे नहीं होगी। उसको हम लोग तब तक फ्राई करेंगे तब तक ये अस्सी परसेंट जो है पक जाए और ये कुरकुरी सी निकल जाए। फिर उसके बाद उसी तेल में थोड़ा सा हमने हींग और जीरा और चिल्ली लेकर और टमाटर प्यूरी लेकर इसकी हमें ग्रेवी बनानी है। अब इसको अब अच्छे तक मतलब अच्छे से इसको चलाना है। उसके बाद फिर हमने सूखे मसाले डाले हैं, वही हमारा हल्दी है, धनिया है, लाल मिर्च है, गरम मसाला है। और उसको अच्छे से इस मसाला और ग्रेवी को अच्छे से पका लेनी, तब तक पकानी है जब तक जो है इनमें से तेल ना छूट कर बाहर निकल आए, मतलब कढ़ाई में से तेल सा किनारे किनारे ना लग जाए। जब तक मसाला अच्छे से पक रहा है तब तक इसको पका लेंगे हम लोग। उसके बाद फिर हम जो जो अरबी हमने जो ली है उसको जो हमने फ्राई की थी उसको उसमें डाल देंगे। ये बेसन से लपेटी हुई अरबी है, उसको हमने डाल दी है। अब हमें थोड़ा सा इसमें ना हल्का सा ये सूखा सा ड्राई दिख रहा है, तो आप चाहो तो हल्का लीटर हाथ से थोड़ा बहुत मतलब पानी एक दो एक से दो चम्मच डाल देना। ज़्यादा पानी नहीं डालनी है क्योंकि हम ये लटपटी सी सूखी सी सब्ज़ी बना रहे हैं। उसको फिर हम अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद फिर इसको हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ये सबसे बड़ी अच्छी बात ये है ना कि अरबी इस तरह से आप बनाएंगे ना तो आपको है ना एक तो गले में खराश नहीं होगी और ये और स्वाद इतना चटपटा सा आएगा और इतना अच्छा सा आएगा। आप किसी भी पराठे के साथ या फिर नान के साथ, दाल चावल के साथ कैसे भी इसको बना कर खाएंगे, आपको हर तरीके से पसंद आएगी। बच्चों के आप टिफ़िन में, लंच में या फिर हस्बैंड के टिफ़िन में आप दे सकते हैं। उसके बाद हमने उसको नमक डाल दिया क्योंकि हमने पहले नमक नहीं डाला था, अब उस डाल दिया। अब तो बीच बीच में हम पानी की छींटे मार रहे हैं कि भाई थोड़ा सा ये मतलब मसाले हमारे जले ही नहीं और ये इसमें अच्छे से जो हमारे मसाले हैं वो अरबी में कोट हो जाए ताकि वो अच्छे से पक जाए। ऐसे तो हमारी अरबी जो है अस्सी नब्बे अस्सी परसेंट तो पकी हुई थी, फिर भी हमने थोड़ा सा इसको मतलब एक होता है ना स्टीम देकर या फिर मतलब धीमी आंच में पकाना, उसको हमें पका रहे हैं। और इस तरह की Arbi ki sabji जो है बहुत चटपटी और अच्छी बनेगी, आप इसको ट्राई कीजिएगा। फिर मैंने गैस की से फ्लेम बंद कर दिया और उसमें नींबू डाला है और फिर मैंने अपना धनिया पत्ती डाली है। अपना धनिया पत्ती के बिना तो हमारा खाना ही अधूरा है। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी बताइएगा, लाइक शेयर और कमेंट्स कीजिए।